अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, लास्ट वीडियो में हमने पढ़ा था duties of cashier in retail store. आज हम देखेंगे responsibilities of a cashier in retail store. पहला पॉइंट है हमारे पास रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ ऑफ कैशियर में handle cash transactions with customers. हमें कैश ट्रांजैक्शंस हैंडल करनी है, जो भी रिटेल स्टोर में होगी वो हमें हैंडल करनी है विथ कस्टमर्स। दूसरा पॉइंट है हमारे पास scan products and collect payments. जो भी प्रोडक्ट कस्टमर खरीदेगा हमें वो स्कैन करना है और कलेक्ट करनी है पेमेंट किससे, कस्टमर से। तीसरा पॉइंट है हमारे पास इशू रिसिप्ट्स। हमें इशू रिसिप्ट भी करनी है उस पेमेंट की, refunds or tickets or exchange or change goods. उसके बाद है हमारे पास रिडीम स्टैम्प्स एंड कूपन्स। हमें रिडीम स्टैम्प्स एंड कूपन्स करने हैं। कभी कभार कंपनी कोई कूपन प्रोवाइड करती है कस्टमर को रिगार्डिंग सेल्स, मतलब कभी कभार सेल्स होती है और आ, कस्टमर को मतलब अप टू अमाउंट दिया जाता है या मतलब आइटम्स दिए जाते हैं कि अगर आप चार आइटम्स खरीदोगे आपको फिफ्थ वन फ्री मिलेगा, या अगर आप थाउजेंड की शॉपिंग करोगे आपको टेन परसेंट ऑफ मिलेगा। जो भी कूपन कंपनी प्रोवाइड करेगी हमें वो कूपन जो होगा वो रिडीम करना है और पेमेंट में लेस करना है। जितना भी वो कूपन होगा वो लेस करना है कस्टमर की पेमेंट में। उसके बाद हमारे पास resolve guide and provide relevant information regarding customer complaints. हमें कंपनी कम, कस्टमर की जो भी कंप्लेंट होगी वो हमें सॉल्व करनी है, गाइड करना है उनको। उसके बाद हमारे पास है greet customers in a retail store on their arrival. हमें ग्रीट ग्रीटिंग देनी है कस्टमर को, हमें वेलकम करना है कस्टमर को ऑन ऑन their arrivals. उसके बाद हमारे पास दूसरा पॉइंट है maintain maintain clean and neat checkout areas. हमें मेंटेन रखना है चेकआउट एरिया, क्लीन रखना है, साफ़ रखना है। Pleasantly deal with customers to ensure complete satisfaction. हमें अच्छे से बिहेवियर, अच्छा बिहेवियर दिखाना है कस्टमर को, जिससे हमें कस्टमर सेटिस्फैक्शन मिलेगी। हमें कस्टमर को हर एक इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करनी है customer regarding payment, regarding products, हमें उससे कस्टमर कंप्लीट सेटिस्फैक्शन कस्टमर को मिल सकती है।